Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा आज आपके लिए लेकर आई हूं आपकी क्लास class 12th की हिंदी की बुक अंतरा भाग दो का चौदहवां अध्याय kaccha chittha. इसे लिखा है बृजमोहन व्यास जी ने। ये जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं kaccha chittha, ये बृजमोहन व्यास जी की आत्मकथा kaccha chittha का एक अंश हमारे सामने प्रस्तुत किया है कि उन्हों, उनकी, उन्होंने किस तरीके से बहुत ही कीमती मूर्तियों, शिलालेखों का संग्रह किया इलाहाबाद संग्रहालय के लिए। उन सभी को जिसमें बहुत ही कम पैसा इनको खर्च करना पड़ा, उन सब चीज का संग्रह इन्होंने इलाहाबाद संग्रहालय में किया हुआ है। तो कैसे कैसे किया है ये सभी ब्यौरा इस पाठ के अंतर्गत है। ये kaccha chittha इनकी आत्मकथा है जिसका एक अंश हमारे सामने सिर्फ प्रस्तुत किया गया है, एक भाग जरा छोटा सा उसको आत्मकथा में से निकाल के। तो देखते शुरू करते हैं ये पाठ। प्रस्तुत पाठ लेखक बृजमोहन व्यास की आत्मकथा मेरा kaccha chittha का एक अंश है। व्यास जी की सबसे बड़ी then Allahabad का विशाल और प्रसिद्ध संग्रहालय है। इस पाठ में उन्होंने इस संग्रहालय के लिए बिना किसी विशेष व्यय के अपने श्रम एवं बौद्धिक कौशल का प्रयोग करते हुए सामग्री एकत्र करने का विवरण प्रस्तुत किया है। मतलब इसमें वो बता रहे हैं कि बहुत ही कम खर्चे में उन्होंने बहुत ही अनमोल मूर्तियां, शिलालेख वगैरह इकट्ठा किया और कैसे कैसे इकट्ठा किया, इन सभी चीजों का वर्णन इस पाठ के अंतर्गत उन्होंने हमसे किया है। तो चलिए ये पाठ पढ़ना शुरू करते हैं। तो क्या है इस पाठ का सार? सन 1936 के लगभग लेखक कौशाम्बी गया था। वहां से काम समाप्त कर वह पसोबा चला गया। अब देखिए जगह के नाम है कौशाम्बी, पसोबा, वहां चले गए। पसोबा एक प्रसिद्ध तीर्थ है, जैन तीर्थ है। <coughs> सॉरी, प्राचीन काल से वहां हर वर्ष जैनों का मेला लगता है, मतलब जैन समुदाय का है पूरा बहुत बड़ा मेला लगता है। कहते हैं इसी स्थान पर एक छोटी सी पहाड़ी की गुफा में बुद्ध देव व्यायाम करते थे। मतलब कहते हैं कि ये स्थान है, यहाँ पर एक गुफा है, उसके अंदर जो महात्मा बुद्ध हैं वो व्यायाम किया करते थे, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम करते थे, तो वो उस गुफा के अंदर करते। कहा जाता है, इसका प्रमाण है कि नहीं इस चीज के बारे में हमें कुछ नहीं पता। यह भी कहा जाता है इसी के पास सम्राट अशोक ने एक स्तूप बनवाया था। जैसे आप सभी को पता है कि बौद्ध धर्म ने बहुत सारे स्तूप बनाए। ये स्तूप एक गोल गुंबद नुमा होते हैं, उसके अंदर कुछ नहीं होता, उसके अंदर बुद्ध देव के शरीर के कुछ अंश जैसे रखे रहते हैं, नाखून हैं, बाल हैं, जो कभी समाप्त नहीं होते, उनके कुछ अस्थि भी रखी रहती हैं। तो उसी में से एक स्तूप कहते हैं अशोक ने यहाँ पर भी पसोबा में भी बनवाया था।
जिसमें बुद्ध के थोड़े केश और नाखून रखे गए थे। अब यहाँ स्तूप और व्यायामशाला के चिन्ह नहीं है, परंतु पहाड़ी अवश्य है। कहा जाता है कि यहाँ पर था, लेकिन अब यहाँ पहाड़ी बची है, उस व्यायामशाला या स्तूप के कोई भी अंश नहीं बचे हैं। लेखक संग्रहालय के लिए पुरातत्व सामग्री, पुरातत्व महत्व की सामग्री की खोज में लगा रहता था। मतलब संग्रहालय के लिए कोई भी पुरानी चीज उनको कैसे मिल जाए, उन सब चीजों को वो देखते रहते थे कि हमको कहीं से भी कुछ भी मिल जाए ताकि हम उसे संग्रहालय में ले जाकर रख सकें और संग्रहालय को हम बहुत अच्छा और बड़ा कर सकें। लेखक कहता है कि वह वहीं भी वहां कहीं भी जाता तो छूछे खाली हाथ नहीं लौटता। मतलब वो कहीं पे भी जाते थे तो खाली हाथ नहीं लौटते थे, मतलब कोई ना कोई एक पुरातत्व महत्व की चीज लेकर ही लौटते थे। पसोबा में उसे काफी अच्छी मिट्टी की मूर्तियां, सिक्के और मनके प्राप्त हुए। मतलब पुराने समय की जो बहुत सारी मूर्तियां थी जो मिलती हैं वो मिली उनको, सिक्के मिले, मनके मतलब छोटे छोटे जो मोती धातु जो भी है उनको मोतियां टाइप का वो उनको सबको मिला। लेखक इस सामग्री को लेकर कौशाम्बी लौट रहा था। पसोबा से सारी चीजें उन्होंने एकत्र की और लौट कर कहाँ आ रहे थे वो, कौशाम्बी वापस आ रहे थे। तो रास्ते में लगभग 20 सेर वजन की शिव की एक चतुर्मुखी मूर्ति पेड़ के नीचे रखी दिखाई दी। अब क्या हुआ, वो लौट रहे थे तो रास्ते में उन्होंने देखा कि शिव की एक चतुर्मुखी यानी कि चार मुख वाली एक मूर्ति 20 सेर की वजन में जो है वो उनको दिखाई दी। अब 20 सेर का मतलब समझ लीजिए एक सेर में 5 किलो आता है, तो वहां पर 20 सेर की मूर्ति एक रखी दिखाई दी थी। अब भाई ये तो पुरातत्व चीजें देख ही रहे थे तो उसको देखकर भी वो चकित हो जाते हैं। लेखक का मन उसे उठाने के लिए ललचाने लगा। अब उनको लगा कि हम इसी भाई इतनी महत्वपूर्ण मूर्ति है, इतनी बढ़िया है, पुरातत्व भी लग रही है, चलो उसको उठाकर ले चलते हैं। लेखक अपनी दृष्टि स्पष्ट करते हुए बताता है कि जैसे किसी बिल्ली ने चंद्रायण का उपवास रखा और उसके सामने स्वयं एक चूहा आ जाए तो ऐसी स्थिति में बिल्ली को चूहे खाने का कर्तव्य पालन करना ही पड़ेगा। बिल्ली का कर्तव्य है चूहे को अपना भोजन बनाना। चूहे को सामने देखकर तो वह अपना व्रत तोड़ने को विवश होगी ही, इसमें बिल्ली का क्या दोष। इसी प्रकार लेखक ने अपना कर्तव्य पालन करते हुए मूर्ति को उठाकर इक्के पर रख लिया और लाकर नगर पालिका के संग्रहालय में रखवा दिया। अब क्या हुआ, इन्होंने एक उदाहरण के जरिए में बताया है कि बिल्ली ने व्रत रखा है, चंद्रायण मतलब आपका पूर्णिमा का व्रत रखा है। अब अब उसे व्रत रखा है, उसको भाई खाना नहीं है, फलाहार करने है। अब इसी के सा, उसी के सामने एक चूहा आ गया। अब बिल्ली का कर्तव्य क्या है, चूहे को खाना।
अब इसमें बिल्ली का कोई दोष नहीं है, दोष किसका है? चूहे का है। उपवास के समय वो सामने क्यों आया? तो बिल्ली ने चूहा खा के अपना कर्तव्य पूरा किया और इधर लेखक ने वो मूर्ति अपने इक्के यानी तांगे में आ रहे थे, तांगा मतलब जिसके आगे घोड़ा सवार था, उसमें वो मूर्ति उठाकर रख ली। इस तरीके से उन्होंने अपना कर्तव्य पूरा किया कि उन्होंने तो भाई व्रत रखा था कि हम कोई चीज चुराएंगे नहीं, लेकिन यहाँ मिल गई है तो अब क्या करें, उठाने से हम क्या कर सकते हैं, तो उन्होंने वो मूर्ति उठा ली। कुछ समय बाद गांव वालों को पता चला कि चतुर्मुख शिव की मूर्ति अपने स्थान से गायब है। अब जिस गांव में ये था उन लोगों को पता चलता है कि मूर्ति वहां से गायब है। फिर उनका शक सीधे लेखक पर गया, क्योंकि लेखक मूर्तियां उठाने के लिए पूरे क्षेत्र में प्रख्यात थे। अब लेखक चूंकि चीजें पुरानी पुरातत्व चीजें इकट्ठा करते रहते तो सभी जानते थे, अगर पुरातत्व कोई चीज पुरानी गायब हुई तो समझ लो लेखक है यानी कि बृजमोहन व्यास जी ने ही उठाई है। तो गांव वालों का सीधा शक बृजमोहन पे जी पर गया। लेखक एक कहावत का हवाला देते हुए कहता है कि जब अपना सोना ही खोटा हो तो परखने वाले का क्या दोष। कौशाम्बी मंडल से कोई भी मूर्ति गायब होने पर लोगों का शक सीधे लेखक पर जाता था और पिचानवे प्रतिशत मामलों में उनका संदेश सही भी निकलता था। अर्थात अपना सिक्का खोटा हो, क्योंकि वो इतने फेमस हो चुके थे कि मूर्ति कहीं पे भी गायब हो यानी कि इन्होंने ही उठाई है। अब उठा तो ये लेते थे और कई मामलों में ये एकदम 95% में गांव वालों लोगों का शक एकदम सही होता था, क्योंकि जो मूर्ति गायब होती थी सीधे इनके पास आते थे, वो मूर्ति मिल भी जाती थी, क्योंकि मूर्ति अधिकतर यही कलेक्ट करते थे। तो यहाँ पर उनका कहने का तात्पर्य यही था कि कहीं पर भी अगर कुछ गलत कोई मूर्ति गायब हो तो सीधा शक लेखक पर यानी कि बृजमोहन व्यास पर ही आता था। सारे गांव वाले एकत्र होकर लेखक के पास पहुंच गए। उन्होंने मूर्ति लौटाने की प्रार्थना की। उनकी ममता और श्रद्धा देखकर लेखक ने भगवान शंकर की मूर्ति उन्हें लौटा दी। एक बार लेखक को कौशाम्बी के एक खेत के मीमेड़ पर बोधिसत्व की आठ फुट लंबी मूर्ति जिसका सिर नहीं था दिखाई पड़ी। अब क्या था, वो मूर्ति गांव वाले लेने आए, बड़ी श्रद्धा के साथ वो गांव वालों को मूर्ति दे दी, उनको उनका जलपान वगैरह सब कुछ कराया और उनको वापस भेज दिया। अब एक बार क्या हुआ कि कौशाम्बी में खेत की मेड़ पे उन्हें बोधिसत्व यानी कि बुद्ध भगवान की एक मूर्ति मिली जिसका सिर नहीं था। वह मूर्ति मथुरा के लाल पत्थर की बनी थी। मथुरा में जो लाल पत्थर मिलता है पहाड़ों पर, वो उस पत्थर से बनी हुई थी। लेखक जब पांच छह लोगों के साथ मूर्ति उठाने लगा तो एक बुढ़िया ने उसे रोक दिया। अब वो मूर्ति जिसके खेत पर रखी थी उस बुढ़िया ने रोक दिया कि जब उठाने आए तो नहीं नहीं उठाना है भाई। लेखक बुढ़िया को दो रुपए देकर मूर्ति को संग्रहालय ले आया। अब वो बुढ़िया का मतलब समझ गए थे, भाई मूर्ति इतनी अच्छी पुरानी मूर्ति को लेकर जाए, हमारे उससे जा रहा कुछ तो हमको दे के जाए। तो बुढ़िया लालची थी, वो समझ गए, उन्होंने उसको दो रुपए दिए और वो मूर्ति लेकर चला आया।
एक बार एक फ्रांसीसी व्यक्ति संग्रहालय देखने आया। बातों ही बातों में पता चला कि वह पुरातत्व पुरातत्व वस्तुओं का व्यापारी है। तो फ्रांसीसी व्यक्ति आया था संग्रहालय देखने, तो उसे पता चला व्यापारी है, मतलब पुरानी चीजों का व्यापार करता है, कोई चीज खरीदना बेचना कहीं से लाना करना, इन सब चीजों का व्यापार करता था, पुरानी पुरानी पुरातत्व बहुत प्राचीन इतिहास की। इसी संदर्भ में लेखक कहता है कि कौवा और कोयल दोनों का रंग रूप एक जैसा होता है, परंतु बोली में दोनों का अंतर स्पष्ट होता है। इसी प्रकार जब फ्रांसीसी व्यक्ति संग्रहालय में प्रदर्शित वस्तुओं का मूल आंकने लगा तो पता चला कि वह एक दर्शक नहीं व्यापारी है। तो अब कैसे पता चला? बात यह हुआ कि कौवा और कोयल दोनों का रंग एक जैसा होता है, मगर दोनों के कृत्य अलग होते हैं। कौवा बोले तो काए काए, कोयल बोले तो कूक, गाना हो जाता है। तो उसी तरीके से यहाँ पे लेखक ब्रजमोहन व्यास जी और जो फ्रांसीसी आया था, उन दोनों का काम एक ही था, पुरानी चीजों को कलेक्ट करना, लेकिन दोनों की नीयत अलग तरीके से थी। एक फायदा कमाने के लिए काम करता था, यानी कि फ्रांसीसी जो था वो इन सब चीजों की खरीद फरोख्त पैसे के लिए करता था कि उसको मुनाफा हो सके। लेकिन हमारे लेखक किस लिए करते थे? एक नोबल कॉस्ट के लिए करते थे। वो कॉस्ट क्या थी कि यहाँ पर एक संग्रहालय का वो निर्माण कर रहे थे। यहाँ पे उनका खुद का कोई फायदा नहीं था, लेकिन बस उनको एक निर्माण कराना था, इसलिए वो बहुत ही कम व्यय में सारी चीजों को जो एकत्र करते थे। तो अब वो देख रहा था, तब देखता रहा तब तक ठीक है, लेकिन जब वो पैसे उसके आंकने लगा, ये नहीं ये इतने का होना चाहिए वो उतने का होना चाहिए, तब समझ में आया कि वो सिर्फ एक दर्शक नहीं है, वो एक व्यापारी है, क्योंकि पैसा व्यापारी ही आंकता है, ये कितने का होगा क्या होगा, या तो वो खरीदना चाहता है या बेचना चाहता है, दो तरीके से हो सकता है। अगर आपको कलेक्शन करना है तो फिर आप पैसा नहीं देखोगे। कोई चीज अगर बहुत ही प्रीसियस है, जैसे हम कॉइन कलेक्ट करेंगे या टिकट्स कलेक्ट करेंगे, तो हम पैसे नहीं देखेंगे, हमको बस चाहिए कि हम अपने पास रख लें इसको, ये बहुत प्रीशियस है, हम इसको अपने पास रखेंगे, तो वो चीज होती है, हम उसको पैसा आंकना हम शुरू नहीं करते, वो व्यापारी का काम होता है। फ्रांसीसी डीलर ने लेखक से कहा उसका संग्रह बहुत कीमती है, मतलब लेखक ने जो कलेक्ट किया है वो बहुत ही प्रीशियस है। यदि उसकी कीमत रुपयों में बता दी जाए तो लेखक का ईमान डगमगा जाएगा। उसने बोला कि अगर मैं बता दूं कि आपने जो इतना सब संग्रह इकट्ठा किया है ये कितने का है, तो आपका ईमान डगमगाने लगेगा। आप मतलब होता है ना कि नहीं हम पैसों पे मोहित नहीं होंगे, लेकिन आप जैसे ही आप रकम सुनेंगे आप तुरंत ही पिघल जाएंगे और आपका मन करेगा ये सारी रकम हमारे पास आ जाए। लेखक ने उत्तर दिया कि ईमान जैसी कोई वस्तु उसके पास है ही नहीं, तो उसे डिगने का सवाल ही नहीं उठता। यदि होता तो इतना बड़ा संग्रह बिना पैसे कौड़ी के ही नहीं बन सकता था। तो कहने का मतलब है उन्होंने सीधे फ्रांसीसी से बोल दिया कि ईमान नाम की चीज मेरे पास नहीं है, और अगर होती तो बिना पैसे बिना कौड़ी के मैं इतना बड़ा संग्रहालय नहीं एकत्र करता, क्योंकि फिर मैं भी मुनाफा, अगर मेरे अंदर ईमान होता तो मैं भी मुनाफा कमाने की कोशिश करता, मैं सारी लाला के यहाँ क्यों एकत्र करता, बिना इतनी मेहनत करता, बिना पैसे भी दे रहा हूं, ला भी रहा हूं, लोगों की बातें भी सुन रहा हूं, और उस क्यों मैं ऐसा करता अगर मेरे पास ईमान होता, ईमान नहीं है तभी मैं ये सारे काम कर पा रहा हूं। इस प्रकार लेखक अपने हल्के फुल्के अंदाज से उस डीलर को यह संकेत दे दिया कि पहला, उसका संग्रह बिकाऊ नहीं है, दूसरा, इस संग्रह के लिए उसे कई बार बेईमानी का सहारा भी लेना पड़ा है, लेकिन इसमें इसका कोई व्यक्तिगत स्वार्थ नहीं है। तो अपनी इस हल्की फुल्की बातों से उन्होंने दो चीजें समझाई, वो ये था कि ये जो संग्रह किया है इसे बेचने के लिए नहीं किया है, आप चाहे जितना पैसा लगा लीजिए मैं इसको बेचूंगा नहीं, और दूसरा चीज, इस संग्रह को एकत्र करने के लिए मैंने भी थोड़ी बहुत बेईमानी करी है, तो इसलिए मेरे पास ईमान नहीं है। तो ये बातें उन्होंने उसको साफ तौर पर समझा दी। और ये बात हम किसी व्यक्तिगत स्वार्थ से ये सारे काम नहीं कर रहे हैं, हम ये जन भलाई के लिए कर रहे हैं, लोग हमारे इतिहास को जान सकें इसलिए हम एक संग्रहालय बना रहे हैं। फ्रांसीसी डीलर ने बोधिसत्व की मूर्ति का मूल्य दस हजार लगाया। अब उस समय दस हजार, जब इस बात हो रही है nineteen thirty six thirty eight के आसपास, अगर आप दस हजार रुपए का मूल्य लगाएंगे तो आज समझ लीजिए दस लाख के आसपास का मूल्य होगा। तो उस मूर्ति का मूल्य उन्होंने करीबन दस हजार उस समय लगाया। लेखक ने मूर्ति देने से इंकार कर दिया। यह मूर्ति बोधिसत्व की अब तक की सबसे प्राचीन मूर्तियों में से है। मतलब वो मूर्ति जो फ्रांसीसी ग्राहक खरीदने आया था उसको मना कर दिया, नहीं दिया, और अभी तक की मिली बोधिसत्व यानी भगवान बुद्ध की सबसे प्राचीन मूर्ति में है ये मूर्ति। इस मूर्ति के पद स्थल पर यह उत्कीर्ण है। पद स्थल मतलब मूर्ति के सबसे नीचे पार्ट में, नीचे पार्ट होता है ना घेरा, उसमें लिखा हुआ है। क्या लिखा है कि कुषाण सम्राट कनिष्क के राजकाल के दूसरे वर्ष स्थापित की गई थी। बताइए, कुषाण के में, कुषाण काल में जो कनिष्क राजा थे उनका जब राज्यकाल शुरू हुआ था उसके दूसरे साल, साल में ये मूर्ति उनके राज्य में स्थापित की गई थी। इसके बाद लेखक उत्साह पूर्वक मूर्तियों की तलाश में और अधिक तेजी से जुट गया। अब इस वक्तव्य के जब ये सारी घटना घटी तो और उत्साह के साथ वो मूर्ति जो है एकत्र करने में लग गए। सन 1938 के लगभग श्री मजूमदार की देखरेख में पुरातत्व विभाग कौशाम्बी में खुदाई कर रहा था। अब कौन थे जो देखरेख कर रहे थे, मतलब जो एक हेड हेड ऑफ डिपार्टमेंट रहते हैं वो कर, कराते हैं ना पुरातत्व विभाग के। तो ये 1938 में है कौशाम्बी में खुदाई हो रही थी मजूमदार द्वारा। गांव हजियापुर में खुदाई के दौरान भद्रमथ का एक भारी शिलालेख मिला। तो जब जब गांव में खुदाई हो रही थी तो भद्रमथ यानी बहुत पुराना समय का एक शिलालेख मिला। श्री मजूमदार उसे उठवा ले जाना चाहते थे कि मजूम पुरातत्व विभाग के जो हेड थे वो चाहते थे कि शिलालेख उठा कर ले जाए, गांव के जमींदार गुलजार मियां उस शिलालेख को संग्रहालय के लिए व्यास जी को देना चाहते थे और गांव के जो जमींदार थे वो किसको देना चाहते थे? हमारे लेखक यानी ब्रजमोहन जी को, ब्रजमोहन को देना चाहते थे और पुरातत्व वाले अपने साथ ले जाना चाहते थे। तो ये दो अलग अलग चीजें चल रही थी। परंतु अंततः दिल्ली से दक्षिण दीक्षित साहब के हस्तक्षेप के बाद गुलजार मियां को वह शिलालेख मजूमदार जी को ही सौंपना पड़ा। अब दिल्ली से एक आए थे दीक्षित जी, उन्होंने हस्तक्षेप किया और आखिरकार वो शिलालेख किसको देना पड़ा? वो मजूमदार साहब को ही लेके देना पड़ा। भाई जो खुदाई कर रहा है पुरातत्व विभाग से, क्योंकि ये किसी विभाग के अंदर नहीं थे हमारे लेखक जी, ये प्राइवेटली काम कर रहे थे, शिलालेख अपने संग्रहालय के लिए कर रहे थे लेकिन प्राइवेटली वर्क कर रहे थे, किसी पुरातत्व विभाग के अंडर में नहीं या किसी संस्था के अंडर में नहीं थे। तो जाहिर सी बात है जब पुरातत्व विभाग खुदाई खुदाई करता है और कोई पुरानी चीज मिलती है तो वो उन्हीं के विभाग की ही होती है। आखिरकार मजूमदार साहब को ही मिली वो चीज। लेखक ने सोचा जिस गांव में भद्रमठ शिलालेख हो सकता है वहां और भी शिलालेख होंगे। अब उन्होंने सोचा कि जहां ये शिलालेख हो सकता है तो और भी होंगे, भाई वो शिलालेख नहीं मिला तो नहीं मिला ना सही, उसके अलावा और मिल जाए। तो क्या किया उन्होंने, इसलिए वह हजियापुर गांव पहुंच गए। अब उन्होंने वो कहा वहां गांव पहुंच गए जहां पुरातत्व विभाग खुदाई कर रहा था पहले से। वह गुलजार मियां के घर के सामने एक कुआं था। गुलजार मियां कौन? जो जमींदार थे, जो चाहते थे कि वो शिलालेख हमारे व्यास जी को मिले। अब उन्हीं के घर के सामने एक कुआं था, उस पर अठ पहल पत्थर की बंडेर थी। अठ पहल पत्थर मतलब चौड़े चौड़े पत्थरों की मुंडेर जो बनी होती ना वो थी, जिस पर एक सिरे से लेकर दूसरे सिरे तक ब्राह्मणी अक्षरों में लेख लिखा था। ब्राह्मणी बहुत पुरानी लैंग्वेज है हमारे भारत की, उसमें जो है ना बहुत कुछ लिखा हुआ था ब्राह्मणी लैंग्वेज में। गुलजार मियां ने तुरंत लेखक को वह बंडेर सौंप दी। तुरंत वो पत्थर जहां पर लगे हुए थे वो तुरंत उठाकर जो है हमारे लेखक को दे दी। इस प्रकार भद्रमठ के शिलालेख की क्षतिपूर्ति हो गई। तो भद्रमठ का जो इतना पुराना शिलालेख जो उनको नहीं मिल पाया था, अब ब्राह्मणी से लिखा हुआ वो शिलालेख उनके हाथ में था। तो जो उनसे खो गया था वैसे ही एक दूसरी चीज उन्हें प्राप्त हो गई थी, तो वो जो क्षति हुई थी वो पूर्ति हो गई। अपने आधिकारिक दौरे के दौरान भी लेखक संग्रहालय के लिए ऐतिहासिक महत्व की वस्तुओं के संग्रह में लगा रहता था। जब भी वो कहीं दौरे में जाएं, अपने दफ्तर से जाएं या प्राइवेटली जाएं, हमेशा वो चाहते थे किसी तरह संग्रहालय के लिए कुछ अच्छी चीजें कलेक्ट कर सकें। सामग्री की अधिकता के कारण संग्रहालय के लिए नए भवन का निर्माण किया गया। अब सामग्री धीरे धीरे बढ़ती जा रही थी, वो कलेक्शन बढ़ा रहे थे, तो अब उनके लिए क्या हुआ, संग्रहालय के नया भवन का निर्माण करना पड़ा।
लेखक कच्चे चिट्ठे के समापन से पहले अपने सहयोगियों का आभार प्रकट करते हैं। मतलब ये जो पार्ट जहां पर इन्होंने ये सब कलेक्ट किया उसमें बहुत से लोगों ने इनकी मदद करी, तो जैसे ही इस पार्ट का अंत करते हैं वहां पे उन लोगों का ही आभार प्रकट करते हैं जिन लोगों ने उनको इस कलेक्शन में बहुत ज्यादा मदद करी थी। क्या दिया, कौन कौन लोग हैं जिनके नाम इस प्रकार हैं। राय बहादुर कामता प्रकाश कक्कड़ तत्कालीन चेयरमैन, उस समय के चेयरमैन थे, कहाँ के, हमारे संग्रहालय के चेयरमैन। फिर his highness Shri Mahendra Sanju Dev नाग, नागौद नरेश, देव नागौद के नरेश थे, उनके दीवान लाल भार्गवेंद्र सिंह तथा लेखक का अर्दली जगदेव, इन सभी ने इनके कलेक्शन में बहुत ज्यादा मदद करी थी, जिसका आभार उन्होंने इस कच्चे चिट्ठे के अंत में दिया भी है। लेखक स्वयं को निमित्त मात्र मानता है, मतलब निमित्त मतलब एक जरिया, वो मूर्तियां कलेक्ट करने का एक जरिया भर थे वो। तथा संग्रहालय का कार्यभाग सुयोग संरक्षण डॉक्टर सतीश चंद्र काला के हाथों में सौंपकर संन्यास ले लेता है। मतलब जब तक उनसे बन पड़ा वो संग्रहालय संग्रहालय के लिए संग्रह करते रहे पुरातत्व चीजों की, लेकिन जब वो सक्षम नहीं रहे, भाई एज होती है, सक्षम नहीं रहे, तो उन्होंने ये कार्यभार जो है एक बहुत ही अच्छे संरक्षक डॉक्टर सतीश चंद्र सतीश चंद्र काला के हाथों में दे दिया और उन्होंने इस कार्य से संन्यास ले लिया। पसोबा की प्रसिद्धि का क्या कारण था और लेखक वहां क्यों जाना चाहता था? पसोबा में जैन धर्म का बहुत बड़ा तीर्थ स्थल माना जाता है, वहां बहुत बड़ा मेला लगता है। वहां पर कहते हैं कि एक गुफा थी जहां पर भगवान बुद्ध व्यायाम किया करते थे, उसी के पास अशोक ने एक स्तूप बनवाया था जिसके अंदर बुद्ध जी के नाखून और केश रखे हुए थे, इसलिए उस जगह का बहुत मान था। लेकिन साथ ही वहां पर एक चीज ये भी थी कि वहां पर बहुत ही पुरातत्व से जुड़ी चीजें थी जिनको कलेक्ट करने के लिए लेखक वहां जाना चाहते थे। तो इसको कैसे लिखेंगे देखिए, पसोबा में जैन धर्म के तीर्थ स्थल विद्यमान है, उसकी प्रसिद्धि में इन तीर्थ स्थलों का मुख्य हाथ था। यहाँ हर वर्ष जैन समुदाय का एक बहुत बड़ा मेला लगता था। जैन श्रद्धालु हजारों की संख्या में यहाँ आते। प्राचीन समय से ही इस मेले का महत्व रहा है। इसके अतिरिक्त यहाँ एक पहाड़ी थी जिसमें बुद्धदेव द्वारा रोज व्यायाम किया जाता था। उस पहाड़ी में एक नाग भी रहा करता था। यह भी कहा जाता है कि सम्राट अशोक ने उसके समीप ही एक स्तूप बनवाया था जिसमें बुद्धदेव के नख और बाल, नख मतलब नाखून और बाल रखे हुए थे। यह सोचकर लेखक वहां जाने का निर्णय लिया ताकि उसे पुरातत्व से संबंधित वस्तुएं तथा जैसे मूर्तियां, सिक्के, मनके इत्यादि सामग्री मिल जाए। उसकी इस लालसा ने उसे पसोबा जाने के लिए विवश कर दिया। मतलब वो चाहते थे पुरातत्व चीजों को और इसी लालसा में वो वहां गए भी थे कि चलो चलते हैं, हो सकता है कोई चीज मिल जाए।
प्रश्न दो, मैं कहीं जाता हूं तो छूछे नहीं लौटता से क्या तात्पर्य है? लेखक कौशाम्बी लौटते हुए अपने साथ क्या क्या लाया था? तो छूछे लौटने का मतलब है कि वो कहीं पे भी जाते हैं तो खाली हाथ नहीं लौटते। तो अब जब कौशाम्बी से लौटे थे तो का पसोबा से मिलने वाले सिक्के, मन के कुछ मूर्तियां लाए थे, लेकिन साथ ही रास्ते में एक शिवजी की चतुर्मुख मूर्ति मिल गई थी जिसे वो उठा लाए थे, लेकिन बाद में उन्हें वापस करनी पड़ गई थी क्योंकि गांव वाले आ गए थे। तो सब चीजें आपको वहां पर लिखनी। क्या है? मैं कहीं जाता हूं तो छूछे हाथ नहीं लौटता, इस पंक्ति का तात्पर्य लेखक जहां भी जाता वह खाली हाथ नहीं आता, अपने साथ वहां से जुड़ी कोई ना कोई पुरातत्व महत्व की वस्तु लेकर ही आता। लेखक को गांव से मन के पुराने सिक्के, मृण मूर्तियां आदि मिली। कौशाम्बी लौटते हुए अपने साथ एक बीस सेर की शिव की पुरानी मूर्ति लाया था। यह मूर्ति उसे पेड़ के नीचे पत्थरों के ढेर के ऊपर मिली थी। तो वो मिली थी तो कोई नहीं था, तो उसको इक्के पे इक्की मतलब अपने तांगे पे रखवा के ये वापस कौशाम्बी ले आए थे। प्रश्न तीन, चंद्रायण व्रत करती हुई बिल्ली के सामने एक चूहा स्वयं आ जाए तो बेचारी को अपना कर्तव्य पालन करना ही पड़ता है। लेखक का यह वाक्य किस संदर्भ में कहा गया और क्यों? तो पहले तो इस वक्तव्य का मतलब समझिए कि क्या बोला। मतलब कि एक बिल्ली है, उसने आज सोचा कि आज वो नॉनवेज नहीं खाएगी, कुछ नहीं करेगी, आज उसका उपवास है तो फलाहार करेगी, लेकिन इसी व्रत के दौरान उसके सामने एक चूहा आ जाता है। मगर बिल्ली का कर्तव्य क्या है कि चूहे को मारना। अब या तो वो व्रत का पालन करे या अपने कर्तव्य का पालन करे। तो बिल्ली अपने कर्तव्य का पालन करती है और उस चूहे को खा लेती है। अब ये वक्तव्य उन्होंने बोला क्यों? जब उन्होंने पेड़ के नीचे शिव जी की चतुर्मुख जो बीस सेर की मूर्ति थी वो देख ली। अब अगर उठाते हैं तो चोरी मानी जाती, नहीं उठाते हैं तो अपने कर्तव्य से मतलब पुरातत्व चीजों को इकट्ठा करने के रेट से रह जाते हैं। तो इसलिए ये वक्त इन्होंने चीज बोली थी कि अब मुझे अपना कर्तव्य पालन करना पड़ेगा, अर्थात इस मूर्ति को उठाकर अपने साथ लाना पड़ेगा, और ये वही करते हैं। तो इसको लिखेंगे कैसे? ये वाक्य लेखक ने उस संदर्भ में कहा जब उसे पेड़ के नीचे पत्थरों के ढेर ढेर पर शिव की बीस बीस सेर की मूर्ति सेर की प्राचीन मूर्ति दिखाई थी। पसोवा गांव से उसे अधिक पुरातत्व महत्व की वस्तु नहीं मिली थी। गांव से बाहर निकलते हुए उसने देखा कि एक पेड़ के नीचे शिव की प्राचीन बीस सेर की मूर्ति रखी है। उसे देखकर वह प्रसन्न हो उठा। उसकी स्तुति उसी बिल्ली के समान थी जो चंद्रायण व्यक्त करती है। चंद्रायण व्रत वह व्यक्ति करता है जिसने बहुत पाप किए हों। बिल्ली इस व्रत को करती है ताकि वह पाप मुक्त हो जाए, लेकिन जैसे ही उसके सामने चूहा आता है वह भूल जाती है कि उसने पापनाशक व्रत रखा है, यानी कि उसने इतने सारे पापों की क्षमा मांगने के लिए व्रत रखा है, लेकिन चूहा आते ही वो भूल जाती है और चूहा खा लेती है, फिर से एक पाप कर लेती है।
आदत से मजबूर वह व्रत भूलकर चूहे को मार के खा जाती है। लेखक इस पंक्ति को बोलकर अपनी विवशता बताता है कि वह मूर्ति उठाकर ले जाना नहीं चाहता है, परंतु मूर्ति के पुरातत्व महत्व को जानकर मूर्ति उठा ले जाने के लिए विवश होता है। मतलब वो चुपके से मूर्ति नहीं उठाना चाहता, लेकिन जब उसके पुरातत्व महत्व को जानता है, समझता है, उसको ध्यान से देखता है, तो वो विवश हो जाता है कि ये मूर्ति ले जानी है। वह चुपचाप मूर्ति को इक्के पर उठाकर ले जाता है, यानी कि वो तांगे पर रख लेता है और चुपचाप उठाकर अपने साथ ले चलता है। प्रश्न चार, अपना सोना खोटा हो खोटा तो परखवया का कौन दोष से लेखक का क्या तात्पर्य? मतलब हमारा सिक्का अगर गड़बड़ है तो परखने वाले का कोई दोष नहीं भाई, अगर वो गलत है तो सामने वाला गलत ही बताएगा। तो ये फ्रांसीसी जो आया था उसके संदर्भ में चीज को बोला गया था। क्या था यहाँ पर इसका तात्पर्य है कि यदि दोष हमारी वस्तु में है तो हमें परखने वाले को दोष नहीं देना चाहिए, अर्थात परखने वाला तो वही दोष निकालेगा जो उस वस्तु में होगा। तो यहां पर ये जो वक्तव्य आपके सामने प्रस्तुत किया गया है, ये कारण ये था कि इलाके की जब कोई भी मूर्ति गायब होती थी तो सबसे पहले किस पे दोष आता था? लेखक पे। तो वही चीज हुआ, जब शिव की मूर्ति गायब हुई तो सब किस पे दोष आया? सीधे लेखक यानी कि हमारे ब्रजमोहन व्यास जी पर आया, और तुरंत ही उनके पास सभी गांव वाले पहुंच गए थे। अतः परखने वाले की किसी प्रकार से दोषी नहीं ठहराया जा सकता। लेखा लेखक पुरातत्व महत्व की वस्तु को देखते ही अपने साथ ले जाता था। उसकी इसी आदत से सभी परिचित थे, अतः कहीं पर भी मूर्ति गायब हो जाती थी तो लेखक का नाम ही लेते थे। अतः लेखक कहता है इसमें दोष नाम लेने वाले का नहीं, स्वयं उसका है। यानी कि लोग अगर मेरा नाम ले रहे हैं तो इसमें लोगों का दोष नहीं है, मेरा है, क्योंकि मैं कृत्य ही ऐसे करता हूं कि लोग मेरे नाम लें। अब है प्रश्न पांच, गांव वालों ने उपवास क्यों रखा और उसे कब तोड़ा, दोनों प्रसंगों को स्पष्ट कीजिए। अब गांव वाले मूर्ति लेने आए थे और जब तक मूर्ति मतलब मूर्ति जब गा, गायब हुई थी तभी से लोगों ने उपवास कर लिया थे, जब तक मूर्ति नहीं मिलेगी वो उपवास में रहेंगे, निर्जला व्रत रखेंगे। अब जब मूर्ति उनको मिल गई, पता चला यहाँ आए आए हैं, तो जब लेखक को पता चला इन लोगों ने व्रत रखा है तो उनको मूर्ति भी दी और साथ में उनको जलपान कराया, उनके व्रत को भी तोड़ा उन्होंने। गांव वालों को जब पता लगा कि शिव की प्राचीन मूर्ति चोरी हो गई है तो वे दुखी हो उठे। शिव की मूर्ति उनके गांव के बाहर एक पेड़ के सहारे रखी हुई थी। गांव वाले उसकी पूजा किया करते थे। उसकी आस्था तथा श्रद्धा पूर्ण रूप से शिव पर ही थी। उनके शिव पे बहुत श्रद्धा थी। जब लेखक उनके पास से गुजरा तो उसने पुरानी मूर्ति जानकर उसे अपने साथ ले लिया। वो नहीं जानता था कि गांव वाले इतने अटैच हैं। उसने ये सोचा कि इतनी पुरानी मूर्ति ऐसे ही पड़ी है, हम उठा लाए, तो वो उठा लाए।
मूर्ति ना पाकर गांव वाले दुखी हो गए। उन्होंने तय किया कि जब तक शिव की मूर्ति वापस नहीं आएगी वे ना कुछ खाएंगे और ना पिएंगे। इस तरह सभी ने उपवास करना आरंभ कर दिया। सबने उपवास किया कि जब तक मूर्ति नहीं आएगी हम उपवास रखेंगे। गांव वालों को लेखक पर शक था, अतः वे सब मिलकर उसके पास जा पहुंचे। उनसे शिव की मूर्ति वापस मांगी। लेखक ने बिना किसी परेशानी के सम्मान सहित वह मूर्ति गांव वालों के साथ भेज दी। उसने गांव वालों को पानी तथा मिठाई खिलाकर उनका व्रत भी तुड़वाया। तो जब उनको पता चला कि भाई इतनी श्रद्धा है, उन्होंने इतना व्रत रखा, तो बिना किसी उसके उन्होंने मूर्ति उठाई और दे दी। क्योंकि मूर्ति कलेक्ट तो कर रहे हैं मगर श्रद्धा के साथ किसी की खिलवाड़ नहीं कर सकते ना, आस्था के साथ नहीं खिलवाड़ कर सकते। मूर्ति दी और साथ ही उन लोगों का व्रत भी तुड़वाया। प्रश्न छह, लेखक बुढ़िया से बोधिसत्व की आठ फुट लंबी सुंदर मूर्ति प्राप्त करने में कैसे सफल हुआ? अब उसे मूर्ति मिली, वो बुढ़िया लालची थी, नहीं ले जाने दे रही थी। जब वो लालच का समझ गए तो उसको दो रुपया दिया, तब कहीं जाकर उसने मूर्ति उठाने दी थी। तो उसी को आप पूरा वक्तव्य आपको यहाँ लिखना है। क्या है, एक बार कौसंबी के गांव में घूमते हुए लेखक को खेत की मेड़ में बोधिसत्व की आठ फुट लंबी मूर्ति दिखाई पड़ी। मूर्ति की विशेषता थी कि वह सुंदर थी, मथुरा के लाल पत्थरों से बनी थी तथा खंडित नहीं थी। उसे देखते ही लेखक ने तय किया कि वह इसे अपने साथ ले जाएगा। वह उसे उठवाने ही वाला था कि खेत की मालकिन वहां आ पहुंची। उसने लोगों को बुला लिया कि भाई उठाओ, लेकिन तब तक जो खेत की मालकिन थी वो वहां पर आ पहुंची। वह एक वृद्धा थी और बहुत लालची थी। वह समझ गई थी कि लेखक उस मूर्ति को पाना चाहता है। वो भी समझ गई कि भाई लेखक मूर्ति ले, इसलिए तो उठवा नहीं रहा है। फिर उसने लेखक के इस कार्य से अप्रसन्नता व्यक्त की। उसने कहा कि मुझे ये नहीं पसंद कि तुम मूर्ति यहां से ले जाओ, अगर आसानी से ले जाने देती तो कुछ मिलता नहीं, तो इसलिए उसने विघ्न डालना शुरू किया। लेखक समझ गया कि इस समय वृद्धा से उलझना ठीक नहीं है। वह समझ गया कि बुढ़िया लालची है, अतः उसने बुढ़िया को पैसों का लालच दिया। आखिरकार उसने बुढ़िया को दो रुपए दिए और मूर्ति खरीद ली। इस तरह लेखक बुढ़िया से बोधिसत्व की आठ फुट की मूर्ति हासिल करने में सफल हुआ कि किस तरीके से उसको मिल गई है। प्रश्न सात क्या दिया है, ईमान ऐसी कोई चीज मेरे पास हुई नहीं तो उसे डिगने का कोई सवाल नहीं उठता। यदि होता तो इतना बड़ा संग्रहालय बिना पैसे कौड़ी के ही ना के ही नहीं खड़ा करता। के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहता है? तो क्या हुआ था, जब एक बार फ्रांसीसी आया था, एक व्यापारी था वो पुरातत्व चीजों का, उसने जब पूरा संग्रहालय देखा तो क्या किया, जो बोधिसत्व की मूर्ति जो बीस फुट की लेके आए थे उस मूर्ति का उससे दस हजार रुपये मूल्य लगाया। तो उस, ये चीज हुई थी। तो उसने कहा था अगर आपका पूरा संग्रहालय का मैं आंख आपके सामने रख दूं कि कितने का है तो आपका ईमान डगमगा जाएगा और आप जो है इस पूरी सबको बेचने के लिए तैयार हो जाएंगे।
तब लेखक ने ये चीज बोली थी कि ईमान नाम का मेरे पास कोई चीज नहीं, अगर होती तो बिना किसी पैसे के मैं इतना बड़ा संग्रहालय नहीं खड़ा करता, ठीक है, क्योंकि उन्होंने कुछ इस इन सबको इकट्ठा करने के लिए भाई थोड़ी बेईमानी भी करी थी, तो इसलिए ईमान ऐसे ही नहीं था। पैसे में होता तो वो इतनी मेहनत ही नहीं करते, क्योंकि फिर उसको बेच के वो व्यापार कर रहे होते। तो ये चीज उन्होंने उस फ्रांसीसी से बोली थी। तो इसको कैसे लिखेंगे? लेखक के इस कथन का तात्पर्य है कि जो लोग ईमान की बातें करते हैं वह कभी न कभी बेईमान हो जाते हैं। लेखक ईमान जैसी चीज से ही स्वयं को मुक्त कर लेता है। वह कहता है उसके पास इस तरह की कोई चीज नहीं है, अतः जो चीज उसके पास है ही नहीं तो उसके खोने या चले जाने की स्थिति ही नहीं आ सकती। उसने बोला ना ईमान खो जाएगा, तो जो है नहीं उसके खोने की कोई स्थिति ही नहीं है। भाव यह है कि हमारे पास जब वह वस्तु होगी ही नहीं तो हमें उसके खोने का डर ही नहीं रहेगा। लेखक की यह बात उस कथन से स्पष्ट होती है जब उसने बोधिसत्व की मूर्ति को पाने के लिए बुढ़िया को दो रुपए दिए थे। आगे चलकर उसे उस मूर्ति के दस हजार रुपए मिल रहे थे। मतलब दो रुपए में मूर्ति उसने खरीदी और कोई दूसरा उसे दस हजार रुपए में खरीदने के लिए तैयार था कि ठीक है आप, आपने दो रुपए खरीदी, हम आपको दस हजार रुपए दे रहे हैं, मगर ये मूर्ति आप हमें दे दीजिए। उसने बिना सोचे समझे वह पैसे लेने से मना कर दिया कि मुझे वो पैसे नहीं चाहिए। वह चाहता तो दो रुपए तथा मेहनत को वसूल लेता। उसने ऐसा कुछ नहीं किया। अपने कार्य के प्रति वह पूर्ण रूप से समर्पित था कि उसका जो कार्य था कि वो पुरातत्व चीजों को एकत्र करता है, वो उस चीज से पूरी तरह समर्पित था। यदि वह इस तरह लालच में आकर अपने कार्य से धोखा करता तो उसका संग्रहालय कभी खड़ा ही नहीं हो सकता। अगर वो लालच में होता तो वो संग्रहालय को खड़ा नहीं कर सकता, क्योंकि उसने तो बहुत पुरातत्व चीजें खरीदी थी, खोजी थी। खोजने में मेहनत जो लगी वो पैसा बहुत मिनिमम लगा, अगर उसको चाहता तो बहुत पैसों में वो पहले ही बेच देता, तो संग्रहालय खड़ा ही नहीं हो सकता था। उसके पास अपार संपत्ति होती। उसने संग्रहालय को अपना सब कुछ माना और पूरी ईमानदारी से उसे खड़ा किया। यह संग्रहालय उसके परिश्रम और ईमानदारी को दर्शाता है कि मतलब उसने कितने परिश्रम से ये चारी सारी चीजें खड़ी करी है, सब कुछ किया है, ये सारी चीजें इससे पता चलती हैं। प्रश्न आठ, दो रुपए में प्राप्त बोधिसत्व की मूर्ति दस हजार रुपए क्यों न्यौछावर किए जा रहे थे? मतलब उन्होंने दो रुपए में जिस मूर्ति को खरीदा था उस मूर्ति के लिए उन्हें दस हजार रुपए मिल रहे थे, लेकिन तब भी उन्होंने वो पैसे निछावर कर दिए, मतलब वो पैसे नहीं लिए। इसके क्या कारण थे आपको बताने हैं। तो जो आपकी समझ में आए वो लिखिए, कुछ हम आपके सामने लेकर आए हैं। देखिए क्या है, बोधिसत्व की इस मूर्ति का बहुत महत्व था, वे इस प्रकार है। क्यों निछावर कर दिए थे उस मूर्ति को, मतलब बेचा ही नहीं था, क्या कारण था? बोधिसत्व की जितनी भी मूर्तियां पहले मिली थी उसमें यह सबसे पुरानी थी, मतलब जब तक की मूर्तियां मिली थी सबसे पुरानी मूर्ति यही मूर्ति थी।
यह कुषाण सम्राट कनिष्क के समय की थी, क्योंकि उसमें नीचे पद पदस्थल पे लिखा हुआ था कि ये कुषाण सम्राट कनिष्क के दो वर्ष स्थापित होने के बाद लगाई गई थी, जब वो शासन पे बैठे थे उसके दो वर्ष बाद लगाई गई थी। कुषाण सम्राट कनिष्क इनके राज्यकाल के दूसरे साल में वहां स्थापित की गई थी, दूसरे साल में थी। सबसे बड़ी बात कि यह अब भी पूर्ण थी, कहीं से खंडित नहीं थी, मतलब कहीं से भी ये टूटी फूटी नहीं थी। फिर उस मूर्ति के पैरों के स्थान के पास से निम्नलिखित जानकारियां प्राप्त हुई थी। तो ये जितनी भी उपरोक्त जानकारियां हैं कहां मिली थी, उसके पैरों के पास खुदाया गया था, मूर्ति के पास पहले वो होता है ना खुदाई कराया जाता है कि किसने कब स्थापित करी थी, तो वो सब लिखा हुआ था। प्रायः ऐसे पुरातत्व महत्व की वस्तुओं में इस प्रकार की सभी विशेषताएं नहीं पाई जाती। मतलब पुरातत्व की चीजें मिलती हैं तो ये नहीं पता चलता कि किस काल की हैं, किसने स्थापित कराई, किसने बनाई, लेकिन इस मूर्ति के साथ ऐसा था कि इसमें सब कुछ था कि कब बनी, कब स्थापित हुई, क्या हुआ। अतः दो रुपए में प्राप्त मूर्ति पर एक फ्रांसीसी व्यक्ति द्वारा दस हजार रुपए न्योछावर किए जा रहे थे। उसे निराश हाथ निराशा हाथ लगी, क्योंकि लेखक भी मूर्ति के महत्व से परिचित था। वह उसे देश के बाहर नहीं जाने देना चाहता था, अतः उसने भी मूर्ति पर दस हजार न्योछावर कर दिए और उस व्यक्ति को लौटा दिया। वो जानते थे ये हमारे देश का इतिहास है, इसे हम भारत से बाहर क्यों जाने दें, इसीलिए उन्होंने मना कर दिया, उस दस हजार रुपए को ठुकरा दिया कि मुझे वो दस हजार रुपए नहीं चाहिए। प्रश्न नौ, भद्रमठ शिलालेख की क्षतिपूर्ति कैसे हुई स्पष्ट कीजिए। अब क्या था, पुरातत्व विभाग जो खुदाई कर रहा था तो उनको भद्रमठ का एक बहुत पुराना शिलालेख मिला। अब वो शिलालेख चूंकि क्या कहते हैं पुरातत्व विभाग खुदाई कर रहा था तो वही ले जाना चाहता था। तो अब लेकिन वहां के जो जमींदार थे वो चाहते थे कि ये शिलालेख व्यास जी को यानी हमारे लेखक जी को मिले। तो इसके बीच में दिल्ली से आए एक व्यक्ति दीक्षित जी ने जो है हस्तक्षेप किया और वो शिलालेख किसके पास चला गया, पुरातत्व के अफसर मुजुमदार जी के साथ चला गया। अब ये तो क्षति हो गई क्योंकि इतना पुराना पुरातत्व का जो महत्व की चीज थी वो हमारे लेखक जी को नहीं मिली। तो अब क्या हुआ, तो लेखक ने सोचा कि जब यहाँ पर इतना पुराना शिलालेख मिल सकता है तो और भी बहुत सी चीजें मिल सकती हैं हजिया गांव में। तो उन्होंने फिर वो जमींदार के पास पहुंचे, उनके घर के सामने एक कुआं था, कुएं में उन्हें ब्राह्मी लेख का एक बहुत पुराना शिलालेख मिला। इस तरीके से वो शिलालेख जमींदार से लेकर चले आए। तो भद्रमत का जो शिलालेख था उसकी क्षतिपूर्ति इन्हें ब्राह्मी लेख के शिलालेख से कर दी उन्होंने। तो यहाँ कैसे लिखेंगे, लेखक ने भद्रमत शिलालेख को 25 रुपए में खरीदा था। यह वह उसे प्रयाग संग्रहालय को देना चाहता था। इस विषय पर एक विवाद खड़ा हो गया, मतलब उन्होंने ले लिया था जमींदार से, लेकिन विवाद खड़ा हुआ। क्या हुआ, इसके कारण उसे उस मूर्ति को गवर-, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पुरातत्व विभाग को देना पड़ा। झगड़ा जो खड़ा हुआ था, मजुमदार जी ले जाना चाहते थे लेकिन नहीं ले जा पाए थे, तो वो पुरातत्व विभाग के ही व्यक्ति थे जिसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को वो देना पड़ा।
इससे लेखक को खासा नुकसान उठाना पड़ा। अब वह इसकी क्षतिपूर्ति चाहता था। वह जानता था जिस गांव में उसे यह शिलालेख मिल सकता है तो वह उसे वहां पर अन्य महत्व, पुरातत्व महत्व की वस्तुएं भी मिल सकती हैं। इस उद्देश्य से वह गुलजार मियां के यहाँ पहुंच गया। गुलजार मियां वही जमींदार जो जिनके यहाँ क्या कहते हैं वो चाहते थे कि उनको लेख मिले। यह स्थान कौशाम्बी से चार से पांच किलोमीटर दूर था। गुलजार मियां के घर के ही बाहर एक कुआं था। इसके चबूतरे पर चार खंबे थे। जब लेखक ने बंडेर पर देखा तो उस पर ब्राह्मणी अक्षरों से लिखा हुआ था। लेखक के कहने पर गुलजार ने उसे खुदवा कर लेखक को दे दिया। इस तरह लेखक की भद्रमत की शिलालेख की क्षतिपूर्ति हो गई। तो इतना पुराना ना अगर शिलालेख गया था उनसे तो ब्राह्मी लेख का शिलालेख मिलके उनकी जितनी भी क्षतिपूर्ति हुई थी वो सभी पूर्ण हो गई। अब हमारे पास है प्रश्न दस। लेखक अपने संग्रहालय के निर्माण में किन किन के प्रति अपना आभार प्रकट करता है और किसे अपने संग्रहालय का अभिभावक बनाकर निश्चिंत हो जाता है। तो जो हमने kachha chittha पाठ पढ़ा है उसके एंड में हमारे लेखक ने सभी का आभार व्यक्त किया है जिन्होंने उनको इस संग्रहालय के निर्माण में चीजों को प्राप्त करने में उनका सहयोग किया, और आखिर में वो किसी को अपना ये सारा कार्यभार सौंप के संन्यास भी ले लेते हैं। तो वो क्या था, हमें कौन-कौन लोग थे, हमें ये बताना है। क्या है, लेखक इन लोगों के प्रति अपना आभार प्रकट करता है। Doctor Pannalal ICS, doctor Tarachand, Pandit Jawaharlal Nehru, master Sathe और मूता, Rai Bahadur Kamta Prasad, his highness Shri Mahendra Singh Judev Nagaud Naresh, Nagaud के नरेश थे ये, सुयोग्य दीवान लाल भार्गवेंद्र सिंह, स्वामी भक्त अर्दली जगदेव, अर्दली खुद उनका ही था। डॉक्टर सतीश चंद्र काला को अपने संग्रहालय का अभिभावक बनाकर लेखक निश्चिंत हो जाते हैं। भाई एज हो चुकी थी हमारे लेखक की, तो अब किसी को तो कार्यभार सौंपना था, उन्होंने उनको कार्यभार सौंपा। कौन थे वो? डॉक्टर सतीश चंद्र काला। और उसके बाद इस कार्य से उन्होंने संन्यास ले लिया। तो क्या लेखक द्वारा पसोवा की यात्रा करना, अब पसो जो है ना, अब ये कई पार्ट्स में डिवाइडेड है। उन्होंने कभी कहीं के बारे में बताया है, कभी उनकी कहीं की यात्रा है, कौशाम्बी की है, पसोबा की है, कौन-कौन सी मूर्तियां उन्हें कहाँ से मिली, कितनी चीज़ें हुई, सभी चीज़ों को हमने अलग-अलग खंडों में कर दिया है। आप उनको समझते हुए चलिए क्या है। तो पहला है लेखक द्वारा पसोबा की यात्रा करना। लेखक वर्ष 1936 में कौशाम्बी गया हुआ था। वहां से काम निपटा कर वह पसोबा की यात्रा करने गया, जो कौशाम्बी से ढाई मील था। अब याद रखिएगा ये छोटी-छोटी सी चीजें जो हम आपको बता रहे हैं, किस सन में कौशाम्बी की यात्रा थी, कौशाम्बी से पसोबा कितनी दूर था, ये सब चीजें आपको याद रखनी पड़ेंगी। छोटी-छोटी चीजें हैं लेकिन याद रखते हुए चलिएगा।
सौभाग्य से गांव में कोई सवारी यानी इक्के तांगे पर आई थी, यानी कि गांव में कोई एक आया था जो तांगे पर था। उस इक्के को ठीक कर लिया गया और पसोबा के लिए रवाना हो गया। पसोबा जैन धर्म का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है। यहाँ प्राचीन काल से प्रतिवर्ष जैनों का एक बड़ा मेला लगता है, जिसमें दूर दूर से हजारों जैन यात्री आकर सम्मिलित होते हैं। लेखक बताता है कि यहाँ के बारे में मान्यता थी कि एक छोटी सी पहाड़ी की गुफा में बुद्धदेव व्यायाम करते थे। वहां एक विषधर सर्प भी रहता था। यह भी कहा जाता है कि पहाड़ी के पास अशोक के एक ने एक स्तूप बनवाया था, जिसमें बुद्धदेव के केश और नखखंड, नखखंड मतलब नाखून के टुकड़े ए रखे गए थे। परंतु आज स्तूप को व्यायामशाला के तो कोई चिन्ह नहीं है, परंतु आज यहाँ पहाड़ी अवश्य है जो यह इंगित करती है कि यह स्थान वही है। तो अब लेखक जा क्यों रहे थे पसोबा? पसोबा जा रहे थे वो क्योंकि वहां पर जैन लोगों का पवित्र तीर्थ स्थल है। वहां माना जाता था कि बुद्धदेव जो है ना, वहां पर एक गुफा थी, वहां बैठकर व्यायाम किया करते थे। ये चीज़ बहुत फेमस थी। लेकिन और वहाँ पर पास में ही अशोक ने एक स्तूप बनवाया। जैसे आप सभी को पता है कि खाली देश में ही नहीं, विदेशों में भी आप इंडोनेशिया जाइए, थाईलैंड जाइए, सब जगह जो है बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा है। हर जगह आपको स्तूप मिलेंगे। इन स्तूपों में जो है बुद्ध देव के कुछ ना कुछ अंग चीज़ें हैं। अंग का मतलब उनकी हड्डियों के कुछ टुकड़े हो सकते हैं, बाल हो सकते हैं, नाखून हो सकते हैं, तो उन सभी को इन स्तूपों में रखा गया था। तो उसी तरीके से पसोबा में जो स्तूप बनवाया था अशोक ने, उसमें उनके कुछ बाल और कुछ नाखून के टुकड़े थे। तो ये था। लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में वहां पे ना व्यायामशाला बची थी, मतलब जहां पे बुद्धदेव व्यायाम करते थे, ना वो बचा था और ना ही वहां पे स्तूप ही बचे थे, कोई चिन्ह नहीं था वहां पर। लेकिन एक पहाड़ी जरूर थी। अब आप सभी को पता है कि स्तूप जो है ना बहुत बड़े बड़े बनाए जाते। अगर आपने कहीं नहीं देखा तो सांची का स्तूप बहुत ही अच्छी कंडीशन में है, आप वहां देख सकते हैं। बिहार के राजगीर का स्तूप बहुत ही अच्छी कंडीशन में, उन सभी को आप गूगल करके देख सकते हो। तो वहाँ पे क्या है, बहुत बड़े बड़े डोम टाइप के बनाए जाते थे और उनके अंदर इनको, इनके खंडों को रख दिया जाता था। तो आज प्रेजेंट टाइम में पसोबा में ये सब कुछ चीज़ें, ऐसा कुछ नहीं कि वहाँ पे कोई डोम था या कुछ था, लेकिन यहाँ एक, वहाँ पे एक पहाड़ी अभी भी बची थी जो ये बताती है कि यहाँ पर कभी स्तूप रहा था। ठीक है, पसोबा आप क्यों लेखक गए, क्या हुआ? क्योंकि आपको पता है कि लेखक जो है वो प्राचीन कलाकृतियों, मूर्तियों और शिलालेखों, इन सब चीज़ों को एकत्र किया करते थे। तो इसी लालच में वो वहाँ गए थे कि वहाँ हो सकता है उन्हें कुछ प्राचीन चीज़ मिल जाए जिसे वो संग्रहालय के लिए एकत्र करके ला सके।
पसोबा से प्राप्त पुरातत्व सामग्री तथा लेखक का मूर्ति को लौटाना। अब पसोबा से उन्हें क्या प्राप्त हुआ? वहां से लौटते समय उन्हें एक मूर्ति मिली जिसे उन्हें लौटाना पड़ा था। क्यों लौटाना पड़ा था, क्या था, ये हम बताते हैं। लेखक सदैव अपने संग्रहालय के लिए पुरातात्विक सामग्रियों की खोज में रहता था, इसीलिए जहां भी जाता खाली हाथ नहीं लौटता। पसोबा में भी उसे कुछ अच्छी मृण मूर्तियां, सिक्के और मनके मिले। लेखक जब इस सामग्री को लेकर इक्के से कौशाम्बी लौट रहा था तो रास्ते में एक छोटे से गांव के निकट पत्थरों के ढेर के बीच पेड़ के नीचे उसे लगभग 20 सेर वजनी शिव की चतुर्मुखी मूर्ति दिखाई दी। अब क्या हुआ, पसोबा में उन्हें बहुत सारी चीजें पुरातत्व मिली। अब वो उनको लेकर कहाँ वापस लौट रहे थे, वापस अपने संग्रहालय के लिए लौट रहे थे। अब रास्ते में जब वो लौट रहे थे तो देखा उन्होंने कि पेड़ के नीचे पत्थरों के ढेर के ऊपर शिव जी की चतुर्मुखी मूर्ति। अब शिव की चतुर्मुखी मूर्ति आपको कहीं पे भी आसानी से नहीं मिलेगी, ध्यान रखिए। तो ये बहुत ही प्रीशियस थी। तो उन्होंने सोचा कि बेकार पड़ी है, हम रख लेते हैं। तो क्या हुआ, जिसे लेखक ने उठाकर इक्के पर रख लिया और उसे नगर पालिका के संग्रहालय में लाकर रख लिया। अब वो प्रयागराज ले जाते, लेकिन उससे पहले तो उन्हें वहाँ उतरना था कौशाम्बी में। तो वहाँ का जो संग्रहालय था, लोकल संग्रहालय नगर पालिका का, वहां पे लाके उन्होंने मूर्ति को रख लिया कि अब हम यहाँ से प्रयागराज ले जाएंगे। उसके थोड़े दिन बाद गांव वालों को पता चला कि मूर्ति गायब है। तब वे सब लेखक के पास गए और आराध्य की मूर्ति लौटाने के लिए प्रार्थना की। उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया था। लेखक उनकी आस्था से प्रभावित हुआ तथा मूर्ति को सम्मान सहित उन्हें वापस लौटा दिया। अब उन्हें लेखक ने जब वो मूर्ति उठाई तो उन्हें लगा कि ये शायद ऐसी लावारिस पड़ी हुई है, इसको कोई केयर करने वाला नहीं है, तो उन्होंने उठाया, वो ले आए। लेकिन कुछ दिन बाद जो है जब वहाँ के आसपास लोगों को पता चला कि भाई मूर्ति गायब है, तो अब सबको जैसे गायब हुआ सबको ये पता था कि ये लेखक का ही काम है, क्योंकि लेखक ही इस तरीके से मूर्तियां एकत्र करते रहते थे, ये पूरे एरिया में फेमस था। तो वो तुरंत ही चले आते हैं यहाँ पे कि भाई हमारी मूर्ति, और जिस दिन से मूर्ति गायब हुई थी तब से उन लोगों ने खाना पीना छोड़ दिया था। जब ये लोग लेखक के पास आए तो लेखक से आग्रह किया, तो लेखक ने वो मूर्ति ही नहीं लौटाई पूरे सम्मान के साथ, उन लोगों को जलपान वगैरह भी कराया। उनका जो व्रत था, उन्होंने जो मूर्ति के लिए लिया था वो व्रत उनका पूर्ण हो गया था, तो उनको जलपान वगैरह करा के वहाँ से मूर्ति सहित विदा किया था। तो ये उनका था पसोबा में उन्हें क्या प्राप्त हुआ और उस मूर्ति को जो उनको मिली थी रास्ते में उसे लौटाना पड़ा। नेक्स्ट है बोधिसत्व की आठ फुट लंबी मूर्ति। अब बोधिसत्व की जो है उनको एक आठ फुट लंबी मूर्ति प्राप्त हुई थी। वो कैसे प्राप्त हुई, कहाँ प्राप्त हुई, ये देखिए। लेखक उसी वर्ष दोबारा कौशाम्बी गया, उसी साल जिस साल उन्होंने मूर्ति लौटाई थी उसी साल दोबारा गए। वहां एक खेत में बोधिसत्व की आठ फीट ऊंची मूर्ति मिली। तो खेत में उनको उन्होंने देखा कि इतनी बड़ी मूर्ति रखी हुई है। मूर्ति का सिर खंडित था, मतलब जो ये सिर होता है ना, ये ये टूटा हुआ था, ये अच्छी हालात में नहीं था, किसी ने तोड़ दिया या बाय चांस प्राकृतिक है वो टूट गया हो, जो कुछ भी हो।
जैसे ही लेखक उस मूर्ति को ले जाने लगा, उसी समय वहां एक बुढ़िया आई और मूर्ति ले जाने से रोकने लगी। तब लेखक ने उसे दो रुपए दिए और मूर्ति को संग्रहालय में ले गया आया। संग्रहालय में रखी इस मूर्ति को खरीदने में एक फ्रांसीसी व्यापारी ने दिलचस्पी दिखाते हुए उस मूर्ति को दस हजार रुपए में खरीदने की अपनी मंशा उजागर करी। अब क्या हुआ, जब उन्होंने वहां खेत में देखा, कौशाम्बी के खेत में, कि आठ फीट मूर्ति, इतनी ऊंची मूर्ति रखी हुई है, तो उन्होंने वो उठा के ले आने। जैसे उन्होंने उस खेत की जो मालकिन थी, एक बुढ़िया औरत, वो आ गई। उसने कहा आप ये मूर्ति नहीं ले जा सकते। बुढ़िया से बात करने पता चला कि उसको कुछ चाहिए इस मूर्ति के बदले, तो उन्होंने वो दो रुपये उसको निकाल के दे दिए और मूर्ति उठाकर ले आए। फिर एक फ्रांसीसी आया संग्रहालय में, वो इंटरेस्टेड हुआ उस मूर्ति को खरीदने में, और उस मूर्ति को जिसको लेखक ने दो रुपए में खरीदा था वो उसके लिए दस हजार रुपए दे रहा था। अब देखिए ये 1936 की बात थी, ये 1936 में ही एक बार गए थे, दोबारा उसी साल गए, तो 1936 में दो रुपए और दस हजार रुपए की कीमत कितनी होगी इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं। फिर क्या हुआ, किंतु लेखक ने मूर्ति बेचने से मना कर दिया, उन्होंने कहा हम नहीं देंगे। इस मूर्ति की महत्ता यह थी कि बोधिसत्व की अब तक प्राप्त हुई मूर्तियों में यह सबसे प्राचीन यानी पुरानी मूर्ति थी। इसे कनिष्क ने अपने शासन के दूसरे वर्ष में स्थापित करा किया था। तो ये अभी तक की जो बुद्धिस्ट यानी कि भगवान बुद्ध की जो मूर्ति थी, ये अब तक प्राप्त मूर्तियों में सबसे पुरानी थी, क्योंकि इसे किसने, कनिष्क ने जब राज्य सिंहासन संभाला था तो अपने सिंहासन पे स्थापित होने के दो साल बाद इस मूर्ति की स्थापना कराई थी। ये कहाँ पर लिखा था, उस मूर्ति के पदस्थल में, यानी कि वो मूर्ति में सबसे नीचे ये चीज अंकित थी कि ये कब स्थापित कराई गई। इस मूर्ति के मिलने के बाद लेखक ऐसी ही अन्य मूर्तियों को खोज में लग गया। अब जब इतनी अच्छी मूर्ति कौशाम्बी से मिली तो उन्हें लगा कि और मिलेगी, तो वो और खोजने लगे थे। अब क्या है, भद्रमथ के शिलालेख पर विवाद। अब भद्रमथ में इनको कुछ शिलालेख मिले थे जिस पे विवाद हो गया, जिसे जो है आर्कियोलॉजिस्ट भी ले जाना चाहते थे और लेखक भी ले जाना चाहते थे, जिस पे काफी विवाद हो गया था। अब ये विवाद क्या था, कैसे सुलझा, लेखक को वो शिलालेख मिले कि नहीं मिले, अगर नहीं मिले तो उन्हें फिर क्या मिला, देखते हैं क्या है। वर्ष 1938 में, यानी कि फिर से वो कौशाम्बी गए। 38 में भारत सरकार, कौशाम्बी में भारत सरकार का पुरातत्व विभाग मजूमदार मजूमदार जी की देखरेख में खुदवाई करवा रहा था। अब क्या है, ध्यान दीजिएगा, कौशाम्बी में सन 1938 में भारत सरकार का पुरातत्व विभाग, ठीक है, वो जो है एक उनके हेड थे मजूमदार जी, वो देखरेख में खुदाई करवा रहे थे। उस समय मजूमदार जी को पता चला कि हजियापुर गांव में एक व्यक्ति के पास भद्रमथ का भारी शिलालेख है। भद्रमथ लेख मतलब बहुत ही, आप मान लीजिए बहुत पुराने लेख। ये लेख बहुत ही मुश्किल से आजकल हम लोग को संग्रहालय में ही देखने को मिलेंगे। तो आप जब भी संग्रहालय जाओ, अगर इस तरह के लेख मिलते हैं और आप देखते हो तो आप अपने आप को सही में बहुत भाग्यशाली समझो कि आपने ये लेख देखे हैं। ये आप मान मान लीजिए कि बुद्ध से पहले के लेख हैं ये।
वे इसे लेना चाहते थे, लेकिन गांव के जमींदार गुलजार मियां को इस पर आपत्ति थी। अब मजूमदार जी को पता चला कि भद्रमत का जो लेख है एक हाजीपुर गांव के व्यक्ति के पास है, तो वो हासिल करना चाहते थे, मगर वहां के जो सरपंच, जो जमींदार थे गुलजार मियां, उन्होंने मना कर दिया कि आपको वो लेख नहीं मिलेगा, क्योंकि वह लेखक का भक्त था। मजूमदार चाहते थे, वो सॉरी गुलजार मियां चाहते थे कि ये जो लेख हैं ये हमारे लेखक को मिले, ना कि मजूमदार को मिले। गुलजार मियां द्वारा आपत्ति प्रकट करने पर भद्रमत का शिलालेख लेने के लिए मजूमदार जी व गांव वालों के बीच जोर जबरदस्ती होने लगी, तो गांव वाले फौजदारी यानी लड़ाई करने के लिए तत्पर हो गए। साथ ही उन्होंने कहा कि यह शिलालेख इलाहाबाद के संग्रहालय के लिए पच्चीस रुपए में बिक चुका है। मजूमदार ने थाने में रिपोर्ट दर्ज कराई, परंतु कुछ नहीं हुआ। इस पर मजूमदार जी ने दीक्षित साहब यानी पुरातत्व विभाग के डायरेक्टर जनरल को बढ़ा चढ़ाकर लिखी गई रिपोर्ट रिपोर्ट जो है दिल्ली भेजी, जिसमें लेखक पर आरोप लगाया गया था कि वह मूर्ति तथा शिलालेख उठाने में बाधा डाल रहे हैं तथा सरकारी कार्य में हस्तक्षेप कर रहे हैं। तो अब क्या हुआ, जो गांव वाले थे और जो वहां के जमींदार थे वो सभी चाहते थे वो लेख लेखक को मिले कि उससे पच्चीस रुपए मिल जाएगा, मगर पुरातत्व विभाग जो है वो बिना कुछ दिए उस चीज को ले जाएगा। तो काफ़ी लड़ाई होती है। फिर जो है जो मजुमदार जी हैं वो दिल्ली के जो हेड होते हैं वहाँ पर उनको लेटर लिख दिया कि जो है लेखक हमारे इस सरकारी काम में बाधा उत्पन्न कर रहे हैं। ऐसा करते हुए उन्होंने लिख दिया कि आप इस तरीके से वो कर रहे हैं। तो अब जो है वो लेख नहीं मिल पाया। फिर क्या हुआ, लेखक तथा उनके मित्र के एन दीक्षित के बीच पत्र व्यवहार। अब क्या हुआ, बहुत कोशिश करने के बाद भी नहीं हुआ। तो अब यहाँ पर आगे क्या हुआ, के एन दीक्षित ने लेखक को अर्ध सरकारी पत्र लिखा जिसमें लेखक पर सरकारी काम में हस्तक्षेप करने का आरोप लगाया गया। अब अर्ध सरकारी पत्र आप सभी को पता है क्या है, ये पूरी तरीके सरकारी नहीं होता है, ये एक तरीके से आपको जो है इंटीमेट किया जाता है कि आप गलत कार्य कर रहे हैं, अगर आप नहीं सुधरेंगे तब उनको सरकारी पत्र द्वारा दंडित कर दिया जाएगा। अभी सिर्फ उनको चेतावनी दी जा रही है कि आप सरकारी काम में हस्तक्षेप कर रहे हैं। साथ ही लिखा कि यदि उनका यानी लेखक का यही रवैया रहा तो विभाग उनके काम में वह सहानुभूति नहीं रखेगा जो अब तक रखी जा रही थी, यानी कि जो अभी तक वो कार्य कर रहे थे बहुत प्रोत्साहित था, लेकिन आगे उनके काम में कोई मदद नहीं करी जाएगी। लेखक को अपने मित्र का इस तरह का पत्र लिखना अच्छा नहीं लगा। उसने पत्र का उत्तर देते हुए लिखा कि वह उनके द्वारा लगाए गए आरोपों का खंडन करता है और उन्होंने उसके विषय में जो कुछ लिखा है वह झूठ है। उसने किसी को नहीं उकसाया। वह एक बात और स्पष्ट कर देना चाहता है, उनका सहयोग मिले या न मिले वह प्रयाग संग्रहालय के संग्रह में अधिक से अधिक वृद्धि करता रहेगा। तो उनके मित्र ने जो पत्र लिखा उससे लेखक बहुत आहत हुए। उन्होंने बोला आपने जितने आरोप लगाए हैं ये सभी गलत है। साथ में उन्होंने ये बोला था कि हम आपका सहयोग नहीं करेंगे। उन्होंने बोला मुझे किसी का सहयोग मिले ना मिले, मगर प्रयाग के संग्रहालय के लिए जो मैं अभी तक करता आया हूं मैं करता रहूंगा, चाहे आप सहयोग दीजिए चाहे ना दीजिए।
यदि वे शिलालेख लेना चाहते हैं तो पच्चीस रुपए देकर उसे प्राप्त कर सकते हैं। उन्होंने बोला कि अगर पुरातत्व विभाग उस शिलालेख को लेना चाहता है गांव वालों से, पच्चीस रुपए पे करिए और उनसे ले लीजिए। यह बात यहीं खत्म हो गई। अब पच्चीस रुपए में शिलालेख दे देने पर वह पच्चीस रुपए गरीब जमींदार को मिल गए, जिससे गरीब जमींदार ने उसे धन्यवाद दिया। अब क्या हुआ, जब ये बात यहीं खत्म हो गई, पुरातत्व विभाग ने पच्चीस रुपए जो है जमींदार को दे दिए और वो शिलालेख हासिल कर लिया। तो इस तरीके से लेखक को नहीं मिला, लेकिन पुरातत्व विभाग को वो शिलालेख मिल गया। मगर लेखक अभी इतने में भी संतुष्ट नहीं है, वो इससे बड़ी चीज लेकर जाएंगे। देखिए, लेखक को ब्राह्मी लेख की प्राप्ति। अब क्या हुआ, अब उन्हें भद्रमत का लेख तो नहीं मिला, लेकिन उन्हें ब्राह्मी शिलालेख मिला। कैसे मिला देखिए, इस घटना के कुछ दिनों उपरांत लेखक ने सोचा, यदि यहाँ एक भद्रमत का शिलालेख है तो वहां और भी शिलालेख अवश्य होंगे, मतलब अगर एक मिल सकता है तो जाहिर सी बात है और भी होंगे। यह सोचकर लेखक हजियापुर गांव, जहां वह गुलजार मियां के घर ठहरा था, लेखक को वहां कुएं के बंडेर पर ब्राह्मी अक्षरों में लिखा लेख दिखाई दिया। अब क्या हुआ, जहां वो जब वहां गए, फिर से गए हजियापुर गांव, वहां पे वो जमींदार के घर ठहरे। जमींदार के घर के बाहर एक कुआं था। कुएं में उन्होंने देखा जो मुंडेर होती है ऐसे करके, उस पे जो है ब्राह्मणी शिलालेख लिखे पड़े हुए थे, किंतु अत्यधिक सजीले खंभों में से खोद कर निकालने से वह स्वयं को असमंजस की स्थिति में महसूस कर रहा था। उसने बोला किस तरीके से हम इन खंभों को निकालते हैं भाई, किसी का हम क्यों जगह डिस्ट्रॉय करें। तो उनको थोड़ा लग रहा था हम खोदें नहीं खोदें, क्या करें, कैसे निकालें, तो इसमें थोड़ा सा वो डाउट में थे। फिर उनकी दुविधा की स्थिति को पहचानते हुए गुलजार मियाँ ने वह लेख खंभों में से निकालकर लेखक को दे दिया और वह संग्रहालय ले आए। अब गुलजार मियाँ उनके फ्रेंड थे, उनकी इस असमंजस की स्थिति को वो पहचान गए। अब उन्होंने बिना कुछ कहे उन्हें उन्होंने उस खंबे से उन शिलालेख को निकाला और लेखक को दे दिया, और लेखक वो शिलालेख लेकर कहाँ चले आए, वो वापस प्रयाग आ गए। अब आगे क्या है, लेखक की मैसूर यात्रा। अब यहाँ पर हम जगह जगह बता रहे हैं ना उनको कैसे कैसे चीज़ों को प्राप्त किया है। अब वो कहाँ पर आ रहे हैं, मैसूर आ रहे हैं। मैसूर से उन्हें क्या मिलेगा देखिए। लेखक अपनी मैसूर यात्रा का वर्णन करते हुए वहां जाने के तीन कारणों की विवेचना करता है कि वो मैसूर जा रहे थे तो वहां जाने के तीन कारण थे। क्या क्या कारण थे? पहला, लेखक अपने मित्र ठाकुर गोपाल शरण सिंह के साथ मैसूर गया। दूसरा, वह दक्षिण की ओर पहले कभी नहीं गया था और फिर मित्र का साथ भी मिल रहा था, मतलब दक्षिण की तरफ वो कभी भी मूर्तियों की खोज करने नहीं गए थे। यहाँ उन्हें मौका मिला था अपने मित्र के साथ खोजबीन करने का। तीसरा, उसने सुन रखा था कि दक्षिण में ताम्र मूर्तियों और ताल पत्रों पर हस्तलिपि पोथियों पोथियों की अधिकता है। तो ताम्र मूर्तियां मतलब तांबे की मूर्तियां और तांबे पे बने हुए शिला जो शिलालेख होते हैं, यानी कि तांबे पे लिखे हुए ताम्रपत्र जो हैं वहां पर ज्यादा तादाद में मिलते हैं, उन्होंने ये सुना था।
तो इस कारण से भी वो जाने के लिए तैयार हो गए। ये दोनों ही प्रयाग संग्रहालय में नहीं थे, यानी कि तांबे की मूर्तियां और ताम्रपत्र जो है ये अभी तक जो है प्रयाग संग्रहालय में एकत्रित नहीं की गई थी। मद्रास पहुंचते ही लेखक खोजबीन में लग गया। यहाँ उसने आठ दस चित्र खरीदे। तालपत्र पर लिखी पुस्तकों के दाम अधिक थे, इसलिए लेखक उनको नहीं खरीद पाया। इसके बाद लेखक हाई कोर्ट के वकील श्रीनिवास से मिला और उनसे चार पाँच सौ रुपए की पीतल व कांस्य की मूर्तियां ली। वहां से उसे कुछ सिक्के भी मुफ्त में मिल गए। नटराज की एक बड़ी कीमती मूर्ति अधिक मूल्य के कारण लेखक खरीद नहीं सका, इसलिए बड़ी सरसरी नजर से उसे देखकर ही उसने संतोष किया। अब क्या है, जब वहां पहुंचे तो उनके एक जानकार थे, उन्होंने उनके यहाँ से कुछ मूर्तियां खरीदी। जब वो मार्केट गए थे तो वहां से परचेज करना चाह रहे थे तो वहां सब चीज़ें बहुत महंगी थी, उनके पास इतने पैसे नहीं थे कि खरीद पाते, तो उन्होंने छोड़ दिया। लेकिन मित्र के पास ये सारी चीज़ें मिल गई, वहाँ से कुछ सिक्के भी मिल गए। एक उन्हें नटराज की मूर्ति बहुत अच्छी दिखी थी, उसे खरीदना चाहते थे, लेकिन जो है बहुत महंगी होने के कारण वो खाली देख के ही उन्होंने संतोष कर लिया कि हम उसको नहीं खरीद पाएंगे। मद्रास से मैसूर जाने के लिए लेखक रेलगाड़ी में बैठा था। जैसे ही रेल ने धीरे धीरे चलना शुरू किया कि एक आदमी कुछ चित्र लिए गाड़ी के साथ साथ चलने लगा। लेखक ने बिना चित्र देखे उसे तीन रुपए दे दिए और कुछ तस्वीरें खरीद ली। उसने तस्वीरें खिड़की से अंदर फेंक दी। इस प्रकार लेखक को कम दाम में अच्छी तस्वीरें मिल गईं। अब स्टेशन पे भी क्या हुआ, आप जे आपने भी, भी रेलगाड़ी से सफ़र किया होगा ट्रेन से, तो होता है ना कि हम लोग जैसे ट्रेन में बैठे होते हैं बाहर से कुछ लोग चलने लगते हैं, ये ले लीजिए, वो ले लीजिए, वो ले लीजिए। तो इसी तरीके से वो व्यक्ति भी चित्र बेच रहा था। उन्होंने तीन रुपए दिए और उसने खिड़की से वो सारी चीज़ें अंदर फेंक दी। तो इस तरीके से कम रुपए में भी उन्हें काफ़ी अच्छे चित्र प्राप्त हो गए थे। रामेश्वरम में ताल पत्र पर लिखी पोथियों का मिलना। अब इनको रामेश्वर में जो है तालपत्र पे लिखी पोथियां मिली। कैसे देखिए, लेखक अपने मित्र ठाकुर गोपाल शरण सिंह के साथ रामेश्वर गए। अब इन्हें साउथ में कभी नहीं गए थे, तो उसी के आगे मैसूर के आगे फिर ये रामेश्वर चले गए। वहां कई पंडे उनके पीछे पड़ गए। लेखक ने अपने मित्र को राजा बताकर उनके सामने शर्त रखी कि जो भी सबसे अधिक तालपत्रों पर लिखी पुस्तक भेंट करेगा वही हम लोगों का पंडा और हमारे वंश का पंडा बनेगा। अब भाई लेखक भी थे, उन्होंने भी एक नाटक खेला कि जब वहाँ पहुँचे तो अब उनको तो भाई उन्हें तो खाली पुरातन चीज़ें चाहिए थी, तो अब उन्होंने पुरातन चीज़ें एकत्र करने के लिए एक नाटक रचा। उनके जो मित्र थे गोपाल शरण जी, उनको बता दिया कि ये एक राजा है। अब राजा से अगर कोई चीज़ हासिल करनी है तो उनको खुश करना पड़ता है, तो अब इनको पहले पुरस्कार दीजिए, भेंट दीजिए, तो ये खुश होंगे। तो भेंट में उन्होंने क्या बोला, जो सबसे अधिक तालपत्र दान करेगा वो हमारा भी पंडा बनेगा और हमारे पूरे वंश का पंडा बनेगा। तो अब क्या होता है, इससे पहले कि पंडे लेखक के प्रस्ताव पर कुछ निर्णय लेते, एक छोटी उम्र का लड़का दौड़ कर आया और उसने तालपत्र पर लिखी पुस्तकों का एक छोटा गट्ठर लाकर उनके सामने रख दिया। मतलब पंडे आपस में डिस्कशन करते, इससे पहले एक छोटा लड़का जो है खूब सारी पुस्तकें लाकर उनके सामने रख देता है।
लेखक ने उस पंडे को अपना पंडा नियुक्त कर दिया, अपनी हैसियत अनुसार दक्षिणा दी, जिससे वह खुश हो गया। इस तरह तालपत्र प्राप्त करने की लेखक की इच्छा पूरी हो गई। अब उन्होंने जैसे वादा किया था कि जो तालपत्र देगा वो पंडा बनेगा, उसको पंडा बना लेते हैं और खूब सारी दक्षिणा दे देते हैं, वो खुश हो जाता है और इस तरह लेखक को भी तालपत्र प्राप्त हो जाते हैं। संग्रह करने में मिली सफलता और संग्रहालय में स्थान का कम पड़ना। अब इन्होंने सब जगह से बहुत सारी चीज़ें इकट्ठा करी थी, जैसे कभी हम पढ़ते चले आ रहे हैं। अब इतनी सारी चीज़ें इकट्ठा करोगे तो संग्रहालय में जगह भी तो कम पड़ेगी, और वहाँ जो प्रयाग का संग्रहालय था वो उनको कम पड़ गया। कैसे कैसे हुआ ये देखिए। लेखक को अथक परिश्रम करने के बाद विभिन्न वस्तुओं के संग्रह करने में आशा से अधिक सफलता प्राप्त हो रही थी। मतलब वो जितना सोच रहे थे उससे ज़्यादा चीज़ों को वो संग्रहित कर पा रहे थे। देश के विभिन्न भागों से इतनी संख्या में और इतनी अधिक महत्वपूर्ण सामग्री आई कि उसे रखते नहीं बन रहा था। जगह जगह से वो सामग्री एकत्र हो रही थी। लगभग 2000 पाषाण मूर्तियां, अब देखिए कितनी कितनी चीजें, 2000 पाषाण मूर्तियां, पाँच छह हजार मृण मूर्तियां, कई हजार चित्र, चौदह हजार हस्तलिपि पुस्तकें, हजारों सिक्के, मनके, मोहरे आदि। इतना सारा सामान रखने के लिए जगह भी खूब चाहिए थी भाई। इसके प्रदर्शन और संरक्षण में काफ़ी मेहनत की आवश्यकता थी। लोगों की शिकायत थी कि म्युनिसिपैलिटी में इनके लिए स्थान बहुत कम है, जो सही बात थी। तो मतलब वहाँ पर बहुत कम स्थान पड़ रहा था, लोग इसकी शिकायत भी कर रहे थे और उसकी ये भाई पुरानी चीज़ें हैं तो उनकी केयर भी नहीं होनी चाहिए, तो इतनी केयर भी नहीं हो पा रही थी जितना उनको मिलना चाहिए था। संग्रहालय की पृथक भवन की आवश्यकता तथा उसका निर्माण कार्य। अब संग्रहालय के लिए एक दूसरे भवन, एक दूसरी जगह का की जरूरत पड़ी और फिर उसका निर्माण कार्य शुरू हुआ। सामग्री का विस्तार इतना अधिक बढ़ गया था कि संग्रहालय के लिए विशाल भवन की आवश्यकता महसूस होने लगी, परंतु उसके लिए धन की कमी एक जटिल समस्या थी। अतः लेखक ने बोर्ड एवं संयुक्त प्रांत की सरकार से अनुमति ली कि बोर्ड भवन निर्माण कर और हरजाना से वसूली गई रकम संग्रहालय को दे दे। तब उन्होंने बोर्ड से बोला कि भाई जो भी आप हरजाने में कई जगह होता है ना, जैसे आपने पर्ची काट ली, आपने गलत काम किया, तो इससे जो पैसा आ रहा है वो संग्रहालय को दे दे, जिससे जो क्या होगा कि हमको एक नया भवन निर्माण करने के लिए पैसे मिल जाएंगे। साथ सरकार के परामर्शदाता डॉक्टर पन्नालाल आईसीएस के सौजन्य व सहायता से कंपनी बाग में भवन के लिए एक भूखंड मिल गया। मतलब एक व्यक्ति थे पन्नालाल आईसीएस, उन्होंने जो है एक भूखंड जो है ध्यान दे दिया कि यहाँ पर आप एक भवन बना लीजिए। जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा भवन निर्माण के विषय में पूछने पर लेखक संग्रहालय का शिलान्यास उन्हीं से करवाने की अपनी इच्छा प्रकट करता है। वे उनकी इस इच्छा को स्वीकार कर कुछ दिनों के उपरांत भवन का शिलान्यास कर देते हैं। तो लेखक से जो है वो नेहरू जी से शिलान्यास करवाते हैं और नेहरू जी मान भी जाते हैं और करते भी हैं।
लेखक द्वारा अपने सहयोगियों का आभार प्रकट करना। इतना सब उन्होंने कार्य किया, इतनी सारी चीज़ें एकत्र करी, फिर उनके लिए नया भवन भी बनवाया और इसमें उनका सहयोग बहुत से उनके मित्रों ने किया, उनको भी उन्होंने इस पाठ में धन्यवाद दिया है। क्या दिया है? अंत में लेखक ने अपने सहयोगियों का उल्लेख करते हुए उनका आभार व्यक्त किया है। लेखक ने राय बहादुर कामता प्रसाद कक्कड़, हिज हाइनेस श्री महेंद्र सिंह जू देव नागौर नरेश, दीवान लाल, भार्गवेंद्र सिंह तथा अपने चपरासी जगदेव को भी याद किया। लेखक ने इस संग्रहालय के निर्माण में स्वयं को केवल कारण मात्र माना है। संग्रहालय के संरक्षण का भार डॉक्टर सतीश चंद्र को सौंपकर लेखक ने संन्यास ले लिया। मतलब उन्होंने बहुत सारे लोगों का जिन्होंने सहयोग किया था सभी के नाम को यहाँ मेंशन किया और साथ ही साथ सतीश चंद्र जी को ये सारा कार्यभार देने के बाद उन्होंने संन्यास ले लिया कि अब मतलब अब जो इधर उधर घूम के सारी चीज़ें एकत्र कर रहे थे उन्होंने अब मना कर दिया कि अब मैं नहीं करूँगा, अब मैं रिलैक्स, होता ना एज के बाद रिटायरमेंट चाहिए होता है, वो उन्होंने ले लिया। तो इस तरीके से हमने फटाफट ये चैप्टर तो रिवाइज कर लिया। अब कुछ क्वेश्चंस को भी हम देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारे पास में आ रहा है, लेखक ने गांव वालों को शिव की मूर्ति वापस क्यों कर दी? वो जो उन्हें कौसाम पसोबा से कौशाम्बी लौटते समय रास्ते में जो शिव जी की चतुर्मुख मूर्ति जो मिली थी उसको उन्होंने वापस क्यों कर दिया, क्या कारण थे? तो देखिए क्या है, लेखक ने गांव वालों को शिव की मूर्ति निम्नलिखित कारणों से वापस करी। पहला, गांव वाले शिव की पूजा करते थे, मूर्ति गायब होने पे उन्होंने खाना पीना छोड़ दिया था। यदि लेखक मूर्ति वापस ना करता तो लोग अपनी जान दे देते, इससे लेखक पर जीव हत्या का पाप लगता क्योंकि उनकी आस्था जुड़ी थी उस मूर्ति से। दूसरा है, लेखक को इस बात की जानकारी नहीं थी कि गांव वालों का मूर्ति के प्रति इतना लगाव तथा आस्था का भाव है। उन्हें नहीं पता था कि ये मूर्ति जो वो सोच रहे हैं कि रास्ते में पड़ी है उठा लाए, इसके साथ इतने सारे लोगों की आस्था जुड़ी हुई है। तीसरा है, वह गांव वालों से भविष्य के संबंध बिगाड़ना नहीं चाहता था क्योंकि संग्रहालय के लिए अनमोल और दुर्लभ वस्तुएं खोजने के लिए उसे ऐसे ही गांवों में जाना पड़ता है। अब फ्यूचर में भी उन्हें जो है बहुत सारी चीज़ें एकत्र करनी थी और ये सब एकत्र करने के लिए ऐसे ही गाँव में उन्हें जाना पड़ता है। अगर उन्होंने अभी गांव वालों से संबंध बिगाड़ लिए तो आगे ये गांव वाले उनकी मदद नहीं करते, इसलिए उन्होंने उस मूर्ति को वापस करना ही ठीक समझा। क्वेश्चन नंबर टू है, लेखक के मैसूर जाने का क्या कारण था, उसकी यात्रा को आप किस रूप में देखते हैं? अब देखिए, मैसूर जाने का कारण क्या बताया था, एक तो उन्हें मित्र का साथ मिल रहा था, दूसरा वो साउथ कभी नहीं गए थे, है ना, और उनको उस इस यात्रा को हम किस नज़र से देख रहे हैं ये भी है। तो क्या है, लेखक के मैसूर जाने के कई कारण थे जो इस प्रकार है। मैसूर में ओरिएंटल कॉन्फ्रेंस का अधिवेशन था जिसके सभापति लेखक के मित्र कविवर ठाकुर गोपाल शरण सिंह सिंह थे। तो अब जो कौन अधिवेशन हो रहा था तो वहाँ के जो मित्र थे वो वहाँ के सभापति थे, तो वो जा रहे थे तो उन्होंने बोला हम भी चलते हैं। फिर लेखक पहले कभी दक्षिण की ओर नहीं गया था और उसे यात्रा में मित्र का भी साथ मिल रहा था। अभी तक उन्होंने यात्राएं अकेली करी थी, मित्र का साथ उन्हें अभी तक नहीं मिला था। तो उन्होंने लगा कि चलो हमें यहाँ पर एक मित्र का साथ मिल रहा है, हमें चलना चाहिए, और दक्षिण कभी वो गए भी नहीं थे। उसे सुना था कि दक्षिण में ताम्र मूर्तियों और ताल पत्रों पर हस्त लिखित पोथियों की मंडी है, मतलब वहां पे ये सारी चीजें मिलती हैं। मैं लेखक की मैसूर यात्रा से उनकी जिज्ञासु और खोजी प्रवृत्ति के रूप में देखता हूँ। अब जो नेक्स्ट पूछा था उसकी यात्रा को आप किस रूप में देखते हैं, तो जिज्ञासु और खोजी प्रवृत्ति को देखता हूँ। वह मैसूर से अपने व्यक्तिगत उपयोग की वस्तुएं नहीं लाया, बल्कि संग्रहालय की शोभा बढ़ाने वाली अनेक दुर्बल दुर्लभ वस्तुएं लाया। इससे स्पष्ट होता है कि लेखक का की पुरातत्व तथा इतिहास संबंधी वस्तुएं खोजने में रुचि थी, यानी कि वो अपने लिए नहीं गए थे, वो संग्रहालय के लिए गए थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मैसूर के मुख्य बाजार की क्या विशेषता थी? पाठ में जो मैसूर के मुख्य बाजार के बारे में बताया गया है वो मुख्य बाजार कैसा था? तो क्या है, मैसूर के मुख्य बाजार की निम्नलिखित विशेषताएं थी। वहां अत्यधिक भीड़ भाड़ थी तथा भीड़ में बड़ी संख्या में लोग नंगे बदन थे। साउथ साइड में जो है ना लोग इसी तरीके से, मतलब नीचे धोती बांध के और ऊपर नंगे बदन रहते हैं बहुत ज्यादा। उन लोगों के शरीर का रंग काला था, उस पर उन्होंने सफेद रंग का जनेऊ पहना था। काले के ऊपर जनेऊ एक सफेद डालते हैं वो पहना था। उनकी तोंद मोटी थी, पेट काफी निकला हुआ था, जिस पर तहमत बंधा हुआ था। उन्होंने ना सिर पर टोपी पहनी थी ना ही पैर में जूते पहने हुए थे। साधारण बातचीत करने में वो लोग इतनी जोर से बोलते थे जैसे लड़ रहे हों। उन लोगों की आवाज़ जो है वो बहुत तेज़ थी, वो बहुत तेज़ तेज़ से बोलते थे। तो ये सभी जो विशेषताएं वहाँ के लोगों के साथ में बताई गई, जो बाजार में जाकर उन्होंने लोगों को देखा था वो बताया। प्रश्न संख्या चार है, kachha chittha के आधार पर प्रयाग संग्रहालय को ब्रजमोहन व्यास के योगदान पर प्रकाश डालिए। प्रयाग संग्रहालय में हमने ये जो पाठ पढ़ा ब्रजमोहन व्यास जी द्वारा लिखित था, उनका जो सहयोग रहा प्रयाग संग्रहालय के लिए वो हमें यहाँ पर बताना है। पूरा पाठ ही हमने देखा कि उन्होंने प्रयाग संग्रहालय के लिए ही कार्यरत रहे, तो यहाँ पर उसे हम एक तरीके से मानिए हमें छोटा करके लिखना है। क्या है, ब्रजमोहन व्यास की सबसे बड़ी then Allahabad का विशाल और प्रसिद्ध प्रयाग संग्रहालय है, जिसमें 2000 पाषाण मूर्तियां, पाँच छह हजार मृण मूर्तियां, कनिष्क के राज्यकाल की प्राचीनतम बौद्ध मूर्ति, खजुराहो के चंदेल प्रतिमाएं, सैकड़ों रंगीन चित्रों का संग्रह आदि शामिल है। उन्होंने संस्कृत, हिंदी और अरबी फारसी के चौदह हजार हस्तलिखित ग्रंथों का संकलन इसी संग्रहालय के लिए किया। पंडित नेहरू को मिले मान पत्र चंद्रशेखर आजाद की पिस्तौल इलाहाबाद संग्रहालय की धरोहर मानी जाती है। तो उन्होंने इतना सारा सहयोग किया, जो जो चीजें उन्होंने संग्रहालय के लिए लेकर आए उन्हें यहाँ पर आप लिख देंगे।
तो इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन पेपर यहाँ समाप्त होता है। क्वेश्चन पेपर सॉरी मैं बोल रही हूँ, वन शॉट रिवीजन जो हम करा रहे थे वो हमारा यहाँ समाप्त हुआ। तो I think आप सभी को समझ में आ गया कि वन शॉट रिवीजन में हमने किस तरीके से क्या-क्या चीज़ें समझाई हैं। अच्छे से आपका चैप्टर रिवाइज हो गया होगा। अब ये जो वन शॉट रिवीजन है हमको मिलेंगे कैसे, इसके लिए आपको हमारे जो है वेबसाइट पे आप गूगल पे टाइप करोगे Magnet Brains तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, उसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके सामने पेज ओपन होगा जहाँ पर दिया होगा cbsE इंग्लिश मीडियम। आप इसे क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आपके साथ यहाँ वन शॉट रिवीजन आएगा। इसे क्लिक करेंगे तो वो सभी क्लासेस आ जाएंगे जिनमें वन शॉट रिवीजन अवेलेबल है। तो आप यहाँ सभी क्लासेस देख रहे हो। आपको अपनी क्लास यानी कि class 12th यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इसे क्लिक करोगे आपके सामने class 12th का वन शॉट रिवीजन का प्लेलिस्ट आ जाएगी। आप ये देख रहे हो इस तरीके से। अब आपको सिलेक्ट क्या करना है, हिंदी अपना। तो हिंदी जैसे ही सिलेक्ट करेंगे आप यहाँ पर तो आपके सामने सभी चैप्टर्स आ जाएंगे, बुक्स आ जाएंगी, बुक्स के चैप्टर आ जाएंगे। अब आपको जिसका भी रिवीजन करना है आप उसे क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपका वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। इसको देखिए, अपने रिवीजन को कंप्लीट कीजिए। इससे आप कोई भी एग्ज़ाम हो, कोई भी टेस्ट हो, फटाफट आप इस तरीके से आप यहाँ पर आके सभी सब्जेक्ट्स के वन शॉट देख सकते हैं, ईजिली रिवीजन कर सकते हैं। जैसे हमारा चैनल है Magnet Brains, इसी तरह Magnet Brains Hindi भी है। तो यहाँ पर हिंदी मीडियम जो जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनका सारा स्टडी मटेरियल, वीडियो सभी आपको यहाँ मिल जाएगा, अवेलेबल है। तो आपके पहचान में जो कोई भी हिंदी मीडियम में हो आप उन्हें यहाँ बता सकते हैं और उनसे बोलिएगा, सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन भी आपको टाइमली मिल जाएगा। हमारे चैनल पर आपको जितना भी कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है ये टोटली अरेंज्ड है, जिसके लिए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना पड़ता कि एक टॉपिक देख लिया तो दूसरा टॉपिक ढूंढने के लिए बहुत इधर से उधर मेहनत करनी पड़े, ऐसा कुछ नहीं होता। टोटली प्लेलिस्ट अरेंज है, आप एक के बाद एक दूसरा कनेक्टेड टॉपिक या चैप्टर देख सकते हैं। बिल्कुल भी जैसे हम लोग बुक्स में देखते हैं वैसे ही आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, टोटली अरेंज है। इसीलिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.